हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं anand rathi wealth फंड की बात करें, इस कंपनी का क्वार्टर फोर का result आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का result और क्या कि इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं दिया है, तो कितना रुपीस का दिया है, वही आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो अंत तक देखते रहना। anand rathi wealth फंड की बात करें तो इस कंपनी का 12 अप्रैल 2022 को क्वार्टर फोर का result आ चुका है सामने। कंपनी ने result तो अनाउंसमेंट कर ही दिया है, उसके साथ साथ कंपनी यहाँ पर डिविडेंड भी घोषित करती हुई नजर आ रही है। कंपनी ने यहाँ पर से छः रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड अनाउंसमेंट कर दिया है, जो आप लोगों को फाइनल डिविडेंड के तौर पर 2021-22 के अंदर पे कर दिया जाएगा। और ये जो यहाँ पर डिविडेंड है वो आप लोगों को यहाँ पर आने वाले दस तीस दिन के अंदर आप लोगों के अकाउंट में पे कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है जो आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो। तो रिकॉर्ड डेट एक्स डेट नहीं आई है, आती है तो मैं ज़रूर से अपडेट कर दूंगा। anand rathi wealth फंड की बात करें तो इस कंपनी का कामकाज यहाँ पर अलग अलग कंपनियों के जैसे यहाँ पर फंड मैनेजमेंट होता है ना, वही इस कंपनी का कामकाज है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर एंड ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर result को कंपेयर करेंगे और इस कंपनी के कंसोलिडेटेड result भी देखेंगे। सारा का सारा अमाउंट है वो लैक्स में है। यहाँ पर आप लोग इस कंपनी के revenue from operation other income को देखा देखोगे तो इस कंपनी का टोटल इनकम इस कंपनी का eleven thousand four hundred seventy five point zero one lakh rupees का देखने को मिल रहा है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर इस कंपनी के इनकम में लगातार बढ़ोतरी हो रही है, जो एक पॉजिटिव चीज़ है। उसके साथ साथ इस कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर परफॉर्मेंस देखोगे तो वहां पर भी धीरे धीरे करके कंपनी का शेयर बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है। फोर्टी परसेंट के आसपास का कंपनी के सेल्स में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ रही है, जो भी एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी का मेजोरिटी एक्सपेंस एम्प्लॉयज़ के अंदर जाता है। बाकी इस कंपनी का total expense seven thousand six sixty seven point two four lakh rupees का देखने को मिल रहा है। इस कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ा है पर इनकम में ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। उसके साथ साथ इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो net profit profit for periodic year देखने को मिल जाता है three thousand four hundred sixty point zero six lakh rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट में ड्रास्टिक चेंज हुआ है और इसी की वजह से कंपनी के शेयर में लगातार तेजी है। तो आप लोगों को एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, कंपनी के यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर अच्छी है, कंपनी डिविडेंड दे रही है, कंपनी यहाँ पर अपना प्रॉफिट जनरेट कर रही है, अच्छी तरीके से ग्रो कर रही है। ऐसी ही कंपनियों के अंदर आप लोगों को पैसा लगाना चाहिए। Company year on year base के ऊपर भी अपने प्रॉफिट्स में तीन से चार तीन गुना के आसपास का ग्रोथ दिखाया है, जो भी एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। कंपनी के ईपीएस की बात करें, earning per share two point four nine rupees से अभी eight point three two rupees पर आ चुका है कंपनी का ईपीएस, जो भी एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। कंपनी का यहाँ पर से आप लोग देखोगे ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर परफॉर्मेंस, तो ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, वहाँ पर भी तिगुना ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो जो आप लोग anand rathi wealth फंड में इन्वेस्टेड हो तो ज़रूर से होल्ड करके चलना। जिस तरीके से कंपनी का ग्रोथ है उस तरीके से लग रहा है कंपनी का शेयर आने वाले समय में हज़ार रुपये का टारगेट आराम से क्रॉस करके ऊपर जा सकता है। तो इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रखो और इन्वेस्टेड नहीं हो तो लोअर लेवल्स के ऊपर खरीदारी करके भी चल सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.